ख़बर कुछ यूँ है कि दुबई ने भारत के साथ एक अकॉर्ड किया है। एक ऐसा उन्होंने मुआहिदा किया है, कॉन्ट्रैक्ट किया है कि वहाँ पर पार्क्स बनेंगे, बिल्डिंग्स बनेंगी और ऐसा इंफ्रास्ट्रक्चर होगा जो उसको जम्मू एंड कश्मीर को एक दूसरा दुबई बना कर रख देगा। तो ये बहुत बड़ा एक कॉन्ट्रैक्ट है, मैं मैं ये समझती हूँ। इस वक्त पाकिस्तान से सवाल मेरा ये होगा कि इतने बड़े एक कदम के बाद, इतने बड़े स्टेप के बाद, इतनी बड़ी खबर आने के बाद सब चुपचाप बैठे हैं, लेटे हैं, बल्कि लेट गए हैं।
दोस्तों, जो UAE और भारत के बीच जो डील हुई है और UAE है वो कश्मीर में अब इन्वेस्टमेंट करने जा रहा है, उसको देखकर जो पाकिस्तानी मीडिया उसको खूब जलन होने लगी। और जिस चीज का आपने छोटा सा ट्रेलर था, जो वीडियो का इंट्रो था, उसमें देखा ही होगा, तो आगे वीडियो और भी मजेदार होने वाला है। वीडियो को आखिर तक जरूर देखना। दोस्तों, UAE कश्मीर में अब इन्वेस्टमेंट करने जा रहा है और ये पाकिस्तान के मुंह पर एक थप्पड़ ही समझो, क्योंकि इस इन्वेस्टमेंट से UAE ने ये चीज साबित कर दी है कि कश्मीर से जो धारा 370 हटी है वो उसको पूरा समर्थन देता है और वो भारत से इस फैसले से पूरी तरह सहमत है। और इस इन्वेस्टमेंट को देखकर पाकिस्तानियों को इस चीज का भी डर सताने लगा है कि अब UAE है वो जम्मू एंड कश्मीर में ताबड़तोड़ इन्वेस्टमेंट करेगा और इस इन्वेस्टमेंट से जो जम्मू एंड कश्मीर के जो लोग हैं और इस इन्वेस्टमेंट के कारण कहीं जम्मू एंड कश्मीर के लोगों में जो भारतीय गवर्नमेंट है उसके खिलाफ जो गुस्सा वो खत्म ना हो जाए और कहीं हमारी वहां पे दाल गिलने ना बंद हो जाए। तो दोस्तों, वीडियो बड़ा ही मजेदार होने वाला, इसे अंत तक जरूर देखना। और मैं मिलता हूँ इसी वीडियो के आखिर में, इस वीडियो पे डिटेल में कुछ और बातें करेंगे। तो चलो पहले वीडियो देख लेते हैं और मैं मिलता हूँ आपसे वीडियो के आखिर में।
अच्छा, अब मैं आती हूँ अपनी दूसरी खबर की तरफ, और दूसरी खबर भी बहुत अहम है और उसका ताल्लुक इंडिया पाकिस्तान से है और दुबई से भी। और ख़बर कुछ यूँ है कि दुबई ने भारत के साथ एक अकॉर्ड किया है, एक ऐसा उन्होंने मुआहिदा किया है, कॉन्ट्रैक्ट किया है, एक अकॉर्ड किया है जिसमें ये चीज़ सामने आई है जो कि इंडिया का मीडिया बता रहा है कि दुबई और इंडिया में और जम्मू और कश्मीर में, दुबई जम्मू एंड कश्मीर में बहुत बड़े पैमाने पर इंफ्रास्ट्रक्चर की डेवलपमेंट करेगा, इंफ्रास्ट्रक्चर वहाँ पे बनाएगा ऐसा जैसा कि दुबई में मौजूद है, जिसमें इंडस्ट्रियल पार्क्स होंगे, जिसमें टावर्स होंगे। यानी अगर वो टावर्स बनाएंगे तो ज़ाहिर है उनका जो लेवल है बनाने का वो तो आप जानते ही हैं, बुर्ज अल अरब, बुर्ज खलीफा और इस तरह के। इसके अलावा वहाँ पर पार्क्स बनेंगे, बिल्डिंग्स बनेंगी और ऐसा इंफ्रास्ट्रक्चर होगा जो उसको जम्मू एंड कश्मीर को एक दूसरा दुबई बना कर रख देगा। तो ये बात, ये बहुत बड़ा एक कॉन्ट्रैक्ट है, मैं मैं ये समझती हूँ। उसकी वजह ये है कि देखिए, ये भारत, भारतीय हुकूमत की तरफ से एक बहुत बड़ा एक तुर्ब का पत्ता है, एक ऐसा कि जिसमें इंडिया अगर ये कर लेगा, फ़र्ज़ कीजिए अगर ये हो जाता है, तो फिर कश्मीर वहाँ का बहुत ज़्यादा डेवलप हो जाएगा और ज़ाहिर है कि उस सूरत हाल में वहाँ पर रोज़गार निकलेगा, वहाँ पर फिर कोई किस तरीके से वहाँ पे उंगली उठा सकेगा। और क्या उस वक्त वहाँ के कश्मीरी, जिनके बारे में ये कहा जाता है, जो कि पाकिस्तान की तरफ से एक ही है कि वहाँ के जो कश्मीरी हैं वो प्रोटेस्ट करते हैं, वो धरने देते हैं, वो खैर उनको तो इस सूरत हाल के बाद क्या वहाँ के कश्मीरी तब भी ऐसा करेंगे?
या वो उनके लिए एक बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी ये होगी कि ये तो खुशहाली की रेल पेल हो गई और अब अब हमें क्या ज़रूरत है? ये तो आने वाला वक्त बताएगा। लेकिन इस वक्त पाकिस्तान से सवाल मेरा ये होगा कि इतने बड़े एक कदम के बाद, इतने बड़े स्टेप के बाद, इतनी बड़ी खबर आने के बाद सब चुपचाप बैठे हैं, लेटे हैं, बल्कि लेट गए हैं। कश्मीर के ऊपर सबका खून खौलता था और सब उठ के खड़े, कश्मीर बनेगा पाकिस्तान, कश्मीर हमारा है। और फिर ये कि भारतीय हुकूमत, मोदी और इन सब के ख़िलाफ़ जो है वो खूब नारेबाजी वगैरह, बहुत अच्छी बात। वो अब मेरा सवाल ये होगा कि वो जो फ्राइडे को कितनी आधे घंटे के लिए खड़े होने का जो एक वो था, तो उस तो क्या अब एक टांग पे खड़े होकर करना है आपने वो, तो अब क्या करना है? या फिर अब आप कहेंगे कि नहीं, अब फ्राइडे के अलावा संडे को भी हम खड़े हुआ करेंगे इस एहतजाज में कि वहाँ पर अब दुबई जा रहा है और वो इंफ्रास्ट्रक्चर जो है वो डेवलप कर रहा है। और क्या किसी में किसी ने नहीं सुनी खबर, किसी में इतना नहीं है, सबके सब अंदरूनी मामलात यानी ये कि धरने ये सब इसमें इस तरीके से मशगूल हैं कि शेख रशीद साहब से लेकर और शाह महमूद कुरैशी तक और किसी और के पास कुछ कहने को बचा ही नहीं है इस मामले पर। इतने आप मतलब हम जो है वो इस इस सतह पर आ चुके हैं। तो इसका मतलब ये साफ पता चलता है ना कि वो जो होता है वो तो वैसे ही, अब तो आप भूल जाइए, बिल्कुल भूल जाइए जो पहले आप या पहले भी खैर कौन सा नाम के ही आप कश्मीर का नाम लेते थे, सबको पता है। इसकी वजह ये है कि कितने दिन खड़े हुए और आपने यूं करके वो भी ख़त्म कर दिया, और फिर तो आप अब अक्सर उसका नाम भी जो है वो कभी कभी लेते हैं और सिर्फ खाली खुली नारे, खोखले नारे लगाते हैं आप, कुछ नहीं कर सकते आप और ना ही अब आप कर पाएंगे। ये है मेरा सवाल हमारी हुकूमत से। और इसके अलावा ये कि क्या इस सिलसिले में कोई जो पाकिस्तान की हुकूमत है अगर कोई बयान देगी तो क्या वो दुबई से अपना राब्ता तोड़ सकती है? क्या वो दुबई के ऊपर, क्या वो UAE के ऊपर दबाव डाल सकती है कि आप क्यों ऐसा कर रहे हैं, आप तो हमारे मतलब बड़े करीबी दोस्त हैं। और ये लेकिन याद रखिएगा UAE का भारत के साथ ज़्यादा दोस्ती है। तो बात हम करते हैं उम्मा की ना, मुस्लिम उम्मा, मुस्लिम उम्मा कहाँ गया भाई? अब पूरे पूरा मुस्लिम उम्मा बैठ कर देखेगा कि वहाँ पर क्या हो रहा है, कश्मीर में जम्मू एंड कश्मीर को दुबई बनाया जा रहा है। तो देखते रहिए सब, आप सब लोग देखते रहिए, बिल्कुल ऐसे ही देखते रहिए और अपने मुल्क के अंदर जो खूब लड़ाई झगड़ा करते रहिए और लोगों को जो पीसते रहें महंगाई के उसमें।
तो दोस्तों I hope आपने ये वीडियो तो देख लिया, अगर आपको ये अच्छा भी लगा होगा। तो दोस्तों अगर आपको ये वीडियो किसी भी तरीके से पसंद आया या आपने इस वीडियो को किसी भी तरीके से एंजॉय किया तो प्लीज़ दोस्तों वीडियो को एक लाइक जरूर दे देना। तो चलो दोस्तों अभी इस वीडियो के बारे में थोड़ी डिटेल में बातें कर लेते हैं, यानी डिटेल में डिस्कशन कर लेते हैं। तो UAE अब जम्मू एंड कश्मीर में ताबड़तोड़ इन्वेस्टमेंट करने वाला है और UAE के इस इन्वेस्टमेंट को देखकर पाकिस्तानी मीडिया को खूब जलन होने लगी है। और जिस चीज़ को दोस्तों आपने वीडियो में देखा ही होगा, दोस्तों पाकिस्तानी मीडिया कह रही है कि अगर UAE ने जम्मू एंड कश्मीर में ये इन्वेस्टमेंट कर दिया तो जम्मू एंड कश्मीर के लोग हैं उनकी जिंदगी सुधर जाएगी, और अगर ऐसा हुआ तो उनके दिल में जो भारतीय गवर्नमेंट है उसके प्रति जो गुस्सा रहता वो कहीं मिट ना जाए, यानी वो कहीं ख़त्म ना हो जाए। और अगर ऐसा होता तो हम जो जम्मू एंड कश्मीर के थोड़े बहुत लोग होते हैं उनको बरकरार कर जो जम्मू एंड कश्मीर में जो हमले करवाते हैं, लोगों के ऊपर जो अटैक करवाते हैं, जो बाहरी लोग हैं उनके ऊपर अटैक करवाते हैं, कहीं वो ख़त्म ना हो जाए और हमारा वहाँ पे कहीं पूरी तरीके से पत्ता साफ ना हो जाए और जो जम्मू एंड कश्मीर के लोग हैं वो कहीं भारतीय गवर्नमेंट के साथ मिलकर हमारे खिलाफ ना हो जाए। और दोस्तों इनका ये जो खौफ है ये वाजिब भी है, क्योंकि दोस्तों अगर जो दुबई है वो जम्मू एंड कश्मीर में अब इन्वेस्टमेंट शुरू करता है तो इसका फ़ायदा वो सीधे सीधे वहाँ के लोगों को मिलेगा, उनकी ज़िंदगी अच्छी होगी, उनकी लाइफ अच्छी हो जाएगी, उनकी जो आमदनी है वो बढ़ने लगेगी और आदमी को आखिर चाहिए ही क्या। और जब फिर वो एक तरफ पाकिस्तान के जो पीओके है, जो पाकिस्तान ने जम्मू कश्मीर पे जो कब्जा कर रखा उसको देखेंगे और दूसरी तरफ अपने जम्मू एंड कश्मीर को देखेंगे तो उनका मन वहाँ पर जाने को तो बिल्कुल भी नहीं करने वाला, क्योंकि दोस्तों उनकी जो पीओके है उसमें लोगों की जो हालत है उससे तो आप वाकिफ होंगे ही कि वहाँ के लोगों की क्या हालत हो चुकी है। और अब पीओके में भी जो पाकिस्तान की गवर्नमेंट है उसके खिलाफ आवाज़ें उठने लगी हैं, पर उनको जो पाकिस्तानी सरकार है वो दबाने की और जो पाकिस्तानी आर्मी है उन्हें दबाने की कोशिश तो बहुत करती है और ज़्यादातर बार कामयाब भी होती है। पर अगर उनको जो पीओके लोग हैं उनको जम्मू एंड कश्मीर की जो बदली हुई शक्ल दिखाई देगी तो वो भी भारत में आना चाहेंगे और वहाँ पे जो प्रोटेस्ट हैं वो और ज़्यादा होने लग जाएंगे। और इनको इस चीज़ का डर सता रहा है कि कहीं पीओके के लोग हमारे खिलाफ ना हो जाएं, हमारे खिलाफ हथियार ना उठा लें जम्मू एंड कश्मीर की ऐसी तरक्की को देखकर। तो दोस्तों आप क्या सोचते हैं इसके बारे में, मुझे नीचे जो कमेंट सेक्शन है उसमें ज़रूर बताना। और अगर आपको ये वीडियो किसी भी तरीके से अच्छा लगा था या पसंद आया था तो प्लीज़ दोस्तों जाते जाते इस वीडियो को एक लाइक ज़रूर दे देना। और अगर आप इस चैनल पर आज पहली बार आए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना और जो बेल आइकन है उसे याद करके प्रेस कर लेना ताकि अगली बार जब भी मैं कोई नया वीडियो अपलोड करूं आप लोगों को जो नोटिफिकेशन है वो सबसे पहले मिले। तो मैं मिलता हूं आपसे ऐसे ही एक और नई और मज़ेदार वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।